नमस्कार, मैं doctor Hitendra Sharma, laparoscopic surgeon, Manipal hospital Ghaziabad. आपको एक कॉमन सर्जिकल प्रॉब्लम की जानकारी देने के लिए जो है appendicitis. Appendicitis appendix का इन्फेक्शन और अपेंडिक्स एक छोटा सा वेस्टिजियल ऑर्गन, वेस्टिजियल मतलब जिसका हमारी बॉडी में अब कोई यूज़ नहीं बचा। ये छोटा सा ऑर्गन आपकी छोटी उंगली के बराबर होता है और बड़ी आंत और छोटी आंत के जोड़ पर लटका हुआ होता है और इसमें काफ़ी कॉमनली इन्फेक्शन हो जाता है जिसको appendicitis कहते हैं। इसकी कोई खास एज नहीं है, चार साल के छोटे बच्चे मिल सकता है, अट्ठारह साल की उम्र में मिल सकता है, चालीस साल का आदमी हो या अस्सी साल का, किसी भी एज में अपेंडिक्स में इन्फेक्शन हो सकता है और इसका समय पर इलाज होना बहुत ज़रूरी है। ये किस तरह से प्रेजेंट करता है और क्या लक्षण होते हैं? सबसे जो मोस्ट कॉमन सिम्टम है, जो सबसे कॉमन लक्षण है, वो है आपके पेट वाले हिस्से के राइट साइड लोअर तरफ पेन होना, दर्द होना। काफ़ी सीवियर पेन होता है, हिलने में डुलने में पेन बढ़ता है, खांसने से पेन बढ़ता है और साथ में उल्टी होना, फीवर आना, ये भी हो सकता है। अगर इस तरह के लक्षण हो तो डॉक्टर को, खासकर सर्जन को तुरंत दिखाना चाहिए। इसकी डायग्नोसिस तीन तरह से कर सकते हैं और वो तीनों एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री हैं, मतलब एक दूसरे के पूरक हैं। पहला, सर्जन का हाथ, वो अपना हाथ रख के कंफर्म करता है कि दर्द किस प्रकार का है। अगर सर्जन कहता है एक्यूट appendicitis है तो लगभग 80% के आसपास डायग्नोसिस कंफर्म हो जाती है। इसको पूर्ण रूप से कंफर्म करने के लिए एक ब्लड टेस्ट और एक अल्ट्रासाउंड करवा सकते हैं। ब्लड टेस्ट के अंदर हमको इन्फेक्शन के काउंट्स देखने होते हैं, अगर वो बढ़े हुए हैं तो टीएलसी काउंट कहते हैं, और अल्ट्रासाउंड जो हमको बताता है अपेंडिक्स में कितनी सूजन है। इस चीज़ के बावजूद भी अगर कभी डाउट रहता है तो सीटी स्कैन भी करवाया जाता है, जो लगभग फिर 100% कंफर्म कर देता है। लेकिन ज़्यादातर केसेस में सर्जन का हाथ, ब्लड टेस्ट और अल्ट्रासाउंड ये आपकी डायग्नोसिस को कंफर्म कर देते हैं। एक बार जब appendicitis की डायग्नोसिस कंफर्म हो जाए तो उसको दवाइयों से दबाने की कोशिश ना करें, सर्जरी से ना डरें, क्योंकि अपेंडिक्स का समय पर इलाज हो जाए, सर्जरी कर कर उसको निकाल दें, यही उसका सबसे उचित तरीका है। इसको डिले करना, देर करना, दवाइयों से दबाने की कोशिश करना, इसमें बहुत सीवियर कॉम्प्लिकेशंस कर सकते हैं। इसकी सूजन बढ़ सकती है, ये फट सकता है, मवाद का पेट में फैलना, और जिसकी वजह से एक छोटी सर्जरी कई बार एक बहुत बड़ी सर्जरी में कन्वर्ट हो जाती है, जिसमें पूरा पेट खोल के सर्जरी करनी पड़ती है। अपेंडिक्स का ऑपरेशन लेप्रोस्कोपिकली दूरबीन से करा जाता है। एक बार डायग्नोसिस कंफर्म हुई तो पेट में बस छोटे छोटे तीन होल करे जाते हैं, बेहोश करके सर्जरी होती है, पेशेंट को बिल्कुल पता नहीं चलता और अपेंडिक्स को निकाल देते हैं। नेक्स्ट डे आपकी छुट्टी हो जाती है और हफ्ता भर या आठ दिन के बाद आप अपने ऑफिस वगैरह जा सकते हैं। अगर आप इस सर्जरी को डिले करते हैं तो चार या पाँच दिन के बाद फिर सर्जरी करना उचित नहीं होता, वहाँ पर गांठ बन जाती है, लंप बन जाती है। ऐसे में कई बार एंटीबायोटिक से उसको दबाया जाता है और फिर छः से आठ हफ्ते बाद सर्जरी करवाई जाती है। समय पर सर्जरी करवाना ही appendicitis का उचित इलाज है। आपको या आपके घर में कभी किसी को भी इस प्रकार का दर्द हो तो उसको समय से पहचानिए और डॉक्टर को दिखाइए। धन्यवाद। नमस्कार।